नई बीमारी लाइक, शेयर, इस्टाग्राम, फेस्बुक, यूट्यूब, सोसल मीडिया, मेरा चेहरा, मेरी पोईशन ये एक नई बीमारी है जो समाज के अंदर बहुत तेजी से फैल रही है बहुत सारे बच्चों की जान जा चुकी है और बहुत सारे बच्चों की जान इसमें जाने को त्यार है बहुत सारे बच्चे और बड़े बुड़े इसमें मनोवग्यानिक रूप से, मेंटल रूप से फर्च चुके हैं, बीमार हो चुके हैं, डिप्रेसिन में जा चुके हैं, चिर्चिडे हो चुके हैं और बहुत सारे बच्चे युवा जवान अभी जाने वाले हैं घर-घर में, कौने-कौने में, हर जगे, यह डिसीजी बीमारी बहुत तेजी से फैलती जा रही है जानते हैं, क्योंकि बुद्ध दुनिया के सबसे बड़े मनुचिकसक रहे हैं, उनोंने सबसे पहले मन को जाना, मन को देखा, मन को खोला, मन को समझा और मन के उपर उन्होंने एक अभी धम पीटक से सारा का सारा जितना भी साहते बाद में बनाया गया जो बाद में यार करके लिखा गया वो सारा मनों वग्यान के उपर है और artificial intelligent जो artificially intelligent है जो करतिम जानकारी है वो सारी की सारी उसी अभिधम पीटक या उसी बुद्ध के सद्धान के उपर आधा रहे है ये like, share और selfie इसका जो रोग है या जो इसकी बीमारी है या इसकी disease है ये कैसे आती है और कैसे बनती है ये बहुत simple सा उन्होंने बहुत पहले ही बताया हुआ है बुद्ध बताते हैं कि मनुस्य को बीमारियां कैसे लगती है एक मार शब्द उन्होंने दिया देवपुत मार मार इसलिए बहुत ज़्यादा important है मैंने एक video मार का बनाया है उसे अवश्य देखें क्योंकि 10 तरह से मनुस्य को मारा जाता है उन 10 तरह में से एक तरह पसिद्धी भी है पसिद्धी का मतलब है आदमी मनुस्य प्रिसद्धी के लिए प्रिसिद्ध होने के लिए जो आच्यान करता है मार उसको अपने कब्जे में ले ले लेती है जब प्रसधी का रोग किसी को लग जाता है और उसका काम खतम हो जाता है तो प्रसधी ऐसी है क्योंकि प्रसधी जो होती है शोहरत का कोई साहिल नहीं होता ऐची एक बात बताई गई है शोहरत का साहिल नहीं होता मतला जो प्रशद्धी है, जो famous है, जो fame है वो समुदर में बीच में गए हुए व्यक्ति की तरह है जिसका कोई भी बैंक, किनारा या साहिल टट नहीं होता यानि के वो कभी भी तरट पे नहीं पहुचेगा आदमी एक बार अगर प्रशद्धी के समुदर में उतर जाए तो चारोतर फिर समुदरी समुदर पानी ही पानी होता है वो उसी में मारा जाता है सुरू में उसको अच्छा लगता है बाद में जब से कोई किनारा नहीं मिलेगा कोई तट नहीं मिलेगा कोई बैंक नहीं मिलेगा कोई जगे नहीं मिलेगी तो वो पानी के अंदर ही मर जाएगा उस प्रशद्धी के अंदर ही मर जाएगा एक समस्य आये थी हमारे साथ में जो 97-98 में आई थी हमें एक खबर चलवानी थी उस समय आज तक को आदा घंटा दिया गया था सरकारी टेली तो आज तक प्रोगाम आता था आज तक बड़ा फेमस था लोग उसका इंतियार करते थे क्योंकि आज तक जो न्यूज ले का रहा था वो अलग तरह से पेश काता थ सरकारी न्यूज थोड़ा बोजिल लगती थी हुँ उनके मुकावले हलागी सरकारी न्यूज जदा अच्छी होदे थे तो आज तक चटक-मठक के साथ में एक न्यूज को पेश करता था लोग उसको देख थे हम न्यूज लेके गए आज तक के पास के हमारी ये न्यूज S.P. Singh, उन्होंने हमसे कहा कि इस न्यूज में तो कुछ है ही नहीं यानि ये न्यूज तो बहुत सिंपल सी है इसको कौन देखेगा तो हमने कहा भई ये तो न्यूज तो न्यूज है आप इसको दिखाईए तो जिसको देखनी होगी देखेगा किरें नहीं, यहां तो जिस न्यूज में कुछ चटक-पठक होती है, वो चलती है तो हमने पूछागी भी चटक-पठक किस तरहेगी किरें कुछ धन्ना प्रदेशन करो कुछ क्या बोलते हैं ऐसा करो जिससे लोगों का आकशन हो तो हम उनकी बास समझ गे मैंनका आप हमसे यह कहना चाहते हैं कि हम सेल्फ इमूलेशन करें या नहीं कि हम अपने आपको जलाएं हम भूखरताल करें मरने के लिए तियार हो जाएं हम पेटो चलती आग लगाएं ताकि आप वीडियो बनाएं और वो चले के देखो आंदलन कारियों ने अपनी मांगे मानने के लिए अपने आपको अगल लगा दी या भूखरताल कर दी वो चटक मठक है वो रगा नहीं मैं ऐसा तो नहीं कह रहा आशे उनका ऐसा ही था चटक मठक है चटक मठक न्यूज में क्या चटक मठक होती है समझ गें तब हमें पहले बार एसास हुआ कि न्यूज को बेचने के लिए उसमें तड़का उसमें चटक मठक उसमें लगाया जाता ताकि लोगों में बटे और ये बीमारी सोचल मीडिया पे आने के बाद बहुत ही से बढ़ गए लोग अपना चेहरा अपना नाम और अपने आपको फेमस अपने आपको प्रिशिद्ध करने के लिए बच्चे बुड़े सब इसकदर लगे हुए हैं कि वो भॉन्डी से भॉन्डी हरकत भी कर रहे हैं ऐसे ऐसे एप आगे हैं जिसमें आदमी और बचे सब अलग अलग तरह से हर अलग इस्टाइल में ताकि लोग उनको देखें अच्छा काम तो करने ही पातें क्योंकि अच्छा काम में इतनी ज़्यादा चलकमलत नहीं होती मगर बुरे काम सारे किये जा रहे हैं इतने ज़ादा फेक नूज, इतने ज़ादा फेक आइटम और देखें ज़ादा चीजें विउज के लिए कि लोग हमें देखें दरसन आयाई और कुछ पैसा भी मिलता इंटरनेट से उस पैसी के लिए भी, पृसिदी के लिए भी लोग एक से एक उन्होंने अपने जो संबन्ध है, अपने जो relationship है, अपना जो privacy है, अपनी जो private जिंदगी है, वो सारी दाप पर लगाती है एक से एक घटिया टाइप की जो वीडियो आते हैं, जो मनवग्यानिक रूप से बिमार लोगों के हैं, वो आप लगाता लगाता देख रहे हैं, photo भी देख रहे हैं, और उसको like कर रहे हैं, उसको acceptance दे रहे हैं, उसको मानने ता दे रहे हैं, यानि कि आप भी वैसे ही होते ज पूरे यूटूब पर, पूरे social media में सिर्फ वही चपके, रात और रात प्रिसिद्ध होने के लिए आदमी जितने उटी हरकत कर सकता है, जो सोच से परे कभी रही होंगी, वो भी कर रहा है, ये एक मानसिक बीमारी है, जो बहुत तेरी से पढ़ गई है, सिर्फ इसलिए प जाइ मिलने वाला है, थोड़ा revenue YouTube जैसी कंपनी, क्योंकि YouTube तो चायती है, या जो कंपनीयां वो तो चायती है, कि उनका चैनल लोग जदा जदा देखे, उनका इंटरनेट बिता है, इंटरनेट से उनको पैसा आता है, इंटरनेट बहुत मोटा पैसा उनको देता है, जब आ इक कंपुटर पर उनकी चीज़ें, उनके content को देखें, ताकि उनका इंटरनेट खर्च हो और इंटरनेट का share उनको आए, इसलिए वो लगातार एक से एक बड़े game देती है, सारे जितने भी game आते हैं, या जितने भी बहुन्डी चीज़ें आती है, वो सारी की सारी मार पर आधरित होती है, मार का मतलग है, या तो वासना उनके भरी होगी, या उनके अंदर क्राइम भरा होगा, या उनके अंदर हिंसा भरी होगी, या उनके अंदर गाली गरोज भरी होगी, या उनके अंदर जो ethics हैं, वो anti-moral होंगे, यानि के सदाचार के बिपीत होंगे, वो व लोग एक से क्रिमिनल हर्कते कर रहे हैं, एक दूसरे को मार रहे हैं, सिर्फ इसलिए है कि मीडिया उनको अटेंशन दे रहा है, लोग उनको अटेंशन दे रहे हैं, देखो क्या किया, इसने वहाँ फायर किया, इसने वहाँ गोली चलाई, इसने वहाँ ऐसा किया, इससे प्र अगर आपको रातो रात प्रिचारक बनना है, इस्टार बनना है, नेता बनना है, तो आप वो सबसे खराब बात जो क्रिमनल हो सकती है, जो एंटी हो सकती है, उसको बोल दीजिए, मीडिया वाले अपने व्यूज इखटा करने के लिए, अपना पैसा इखटा करने के लिए, और उसमें तरका लगा के जो उसका टाइटल है वो बड़ा ही ऐसा बनाएंगे कि देखो इसने क्या किया, ये जानकर आपको मिलेगा इतना फाइदा, ऐसा देखकर आप बनेंगे करुड़ पती उस व्यक्ति ने ऐसा किया तो उसको मिले दस लाग, ये नहीं जाना तो कुछ नहीं जाना ये जीवन की चार बातें आपको हमेसा सुखी रखेंगे, ऐसा करेंगे तो आप बन जाएंगे अरब पती इस तरह की अनरगल बात है, टाइटल सिर्फ बेचने के लिए डालते हैं, सारा सैक्स जतना भी है वो उसमें फोटो लगाते हैं इसलिए कि पिरसदी वीव और लाइक उसमें आएं, बेसक समाज गड़े में जाएं, भगवान बुद्ध ने बहुत पहले मार के रूप में इसको बताया इसका उन्होंने उपाया बताया कि आपको विपसना साधना में जाते रहना चाहिए विपसना साधना के 200 सेंटर पूरी दुनिया में है, 100 के करीब सेंटर पूरी इंडिया में है विपसना के लिए आप विपसना सब को टाइप करेंगे तो उसका एप भी है वो आ जाएगा या dhamma.org पर जाएगे तो वहाँ booking करा सकते हैं फिरी है निन्नी सुल्ख है आप अगर अपना देश बचना चाहते हैं अपने आपको बचना चाहते हैं अपनी सभयता बचना चाहते हैं अपना समर समाज बचना चाहते हैं अपनी समर संस्क्रती को बचना चाहते हैं अपने आपको अपने परिवार को बचना चाहते हैं तो जो पसद्धी की जो मार है इससे बचने के लिए जितना जल्दी हो सके आप या तो विपशना करने हैं या इसको छोड़ दें ये नई बीमारी है ये बहुत बच्चों को चपिड में ले चुकी है बच्चे अपने एजुकेसन खाना सब छोड़ चुके हैं उल्टी सीदी हरकत कर चुके हैं आपने देखा होगा कैई गेम ऐसे आये हैं जिनमें बच्चे सुसाइड करके मर जाते हैं बहुत सारे बच्चे सेल्फी लेते समय पानी में बह जाते हैं दिवार से गर जाते हैं मिनार से गर जाते हैं बहुत सारे बच्चों की सियत खराब हो चुकी है बहुत सारे बच्चों की आँखें खराब हो चुकी है बहुत सारे बच्चे हैं जिनका मन नहीं लगता बहुत सारे बच्चों को मोबाईल की भीमाई लग चुकी है अगर मोबाईल उनके पास नहीं होगा तो वो अनीजी हो जाते हैं बेचेन हो जाते हैं परिसान हो जाते हैं बहुत सारे लोग उनके पास नया मोबाइल नहीं है अच्छा मोबाइल नहीं है इतनी डिफ्रेस्ट में चले जाते हैं बहुत सारे लोग घर से पैसे चुड़ा कर इंटरनेट खरिते हैं और इंटरनेट में डिलवा के उसमें जो ग अगर अच्छा काम करेगा तो वो अपने मोबाइल में लोक लगा के नहीं रखेगा अपने मोबाइल में कोई कोड फीड नहीं करेगा परिवार में सब के मोबाइल अगर खुले हुए हैं इसका मंदब परिवार ठीक है और अगर परिवार में सब लोगों ने अपने मोबाइल में लोग को ला रखे हैं, कोड़ फीड कर रखे हैं और एक दूसरे से मोबाइल को छुपाते गूमते हैं इसका मतलब उनके मोबाइल में अच्छी सामिक्रिया नहीं है इसलिए वो छुपाते हैं धन्यवाद अच्छी सामिक्रिया नहीं है